सोलन में भाजपा आईटी सेल की बैठक का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता संयोजक चेतन बरागटा ने की। इस मौके पर शिमला संसदीय क्षेत्र के आईटी सेल के पदाधिकारियों ने भाग लिया और उन्हें आने वाले चुनावों को लेकर महत्वपूर्ण जानकारियाँ भी उपलब्ध करवाई। बैठक में कार्यकर्ताओं के साथ विचार विमर्श करके उनमें जोश भरने का प्रयास कर आने वाले चुनावों में आईटी सेल ने शंखनाद किया। आईटी सेल के संयोजक चेतन बरागटा ने कहा कि पहले के चुनावों की तरह आने वाले चुनावों में भी भाजपा आईटी सेल एक महत्वपूर्ण कड़ी का काम करेगा। उन्होंने कहा कि जहाँ आईटी सेल एक और केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार की उपलब्धियों और योजनाओं को जन जन तक पहुंचाएगा, वहीं आईटी सेल कांग्रेस द्वारा जारी फेक न्यूज पर नकेल कसेगा और जनता को भ्रम में पड़ने से बचाएगा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का आईटी सेल उनसे कभी भी मुकाबला नहीं कर पाएगा, क्योंकि कांग्रेस आईटी सेल के क्षेत्र में काफी पिछड़ा हुआ है। उन्होंने कहा कि उनका अगर मुकाबला है तो वे संगठन के अंदर ही है।
देखिए, आईटी विभाग ने 2014 में और 2017 के चुनावों में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था बीजेपी के लिए हिमाचल प्रदेश के अंदर। आज हमने वो दोबारा से अपना जिसको हम बोलते हैं कैंपेन शुरू कर दी है। आज उसी क्रम में हमने आज शिमला पार्लियामेंट्री की बैठक ली, जिसमें हमने हर मंडल से यहाँ पे लोग बुलाए थे हमारी आईटी टीम के और बाकी मोर्चाओं के लोगों को। हमने उनको टिप्स दिए कि कैसे हम मोदी सरकार और जयराम ठाकुर जी की जो सरकार है उनकी जो अच्छी स्कीम्स हैं वो लोगों तक पहुँचा सके। हमने स्ट्रैटेजीज बनाई कि कैसे हम फेक न्यूज़ को जो कांग्रेस द्वारा प्रचलित है इस टाइम और जिस पे बहुत ज़्यादा कांग्रेस फोकस कर रहा है फेक न्यूज़ को, उसको हम कैसे रोका जाए और कैसे हम एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट बीजेपी के लिए 2019 में और मोदी जी के लिए हम 2019 में तैयार करें। तो आप कंपैरिजन करिए सिर्फ आईटी विभाग का, कहाँ पे कांग्रेस स्टैंड करती है और कहाँ पे बीजेपी है। हम उनसे बहुत ज़्यादा आगे हैं। आज की डेट में कांग्रेस के साथ हमारा सोशल मीडिया आईटी में कोई भी कॉम्पिटिशन नहीं है। अगर हमारा कोई कॉम्पिटिशन है तो इंटरनल है। तो कांग्रेस तो पहले अपनी जो बाकी चीज़ें हैं वो उसको सुधारें, फिर हमारे से कॉम्पिटिशन करने की सोचे।